तो आप बने रहे हैं इस वीडियो के एंड तक और आपको सिफ देखना नहीं है साथ में प्रक्टिस भी करना है सबसे पहले आपको क्या करना है फीड को जॉाइन करना है एझार राइट साइड से स्टार्ट करेंगे चलाथ step together step together step together step together so basically आपको क्या करना पहले right side जाना है त्सपैंट करना है फिर left side आना है त्रेंड है ठीकर कर देखवार 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 now second आपका जो हैं वो पहले नीचे हैंड करना है हिट किया फिर आप अगें हिट आप हिट आप हिट आप हिट आप ओके सो एट काउंट्स तक हम लोग विट लैग यह स्टैप को रिपीट करते हैं 5 6 7 गो वान 2 3 4 5 6 7 8 आया ना सेकेंड स्टैप अभी आपको क्या करना है आप राइट साइड वापस जाना है आप ड्रैग करना है जैसे आपने स्टैप तुगेदर किया था वैसे ही आपको स्टैप लेना है बट तोड़ा सा ड्रैग करना है अगर आप राइट साइड जा रहे हैं तो आपका जो लैफ लैग है वो ड्रैग होगा ठीके ट्राइ करते है 5 6 7 go drag together drag together drag together that together so यह आप जो ड्रैक कर रहे हो आपका जो लास में जो टैप होता है वो लैग उठा के रखना है ठीक है गैंड इसमें जो हैंड है क्या करना है अगर आप right जा रहे हैं तो आपको पहले pick up अगर हम लोग run कर रहे हैं तो पहले pick up लेते हैं तो वैसे ही आपको अगर आप right जा रहे हैं तो पहले आपको right hand करना पड़ेगा then hit करना है up so ऐसा muscles दिखाना है ठीके so हम लग सिफ hands movement करेंगे 5, 6, 7, go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yes okay so अभी आपको क्या करना है drag करना है right side so drag किया together drag together drag together drag together जैसे ही आपने finish किया आपको hands throw करना है so right to left ठीके पहले अगर आप right जा रहे हैं right side से left side पंच करना है got it try 5, 6, 7, go drag up drag up drag up drag up अच्छा एक चीज़ और जब ही आप ये step कर रहे हैं so जो beginners हैं जिनको समझ में नहीं आ रहा है वो straight रखके body कर सकते हैं practice के लिए और जो advance में करना चाहते हैं इसी step को तो थोड़ा सा body जुकाना पड़ेगा ठीके अगर बिसिकली आप अगर राइट जा रहे हैं तो अगर राइट जा रहे हो तो लेफ साइट बोड़ी को टिल्ट करना है अपर पाट टूगेदर लाफ टूगेदर राइट टूगेदर लाफ टूगेदर गट टूगेदर गटट ट्राइट फ्रम हें यह आपका दो स्टैप कंप्लीट हुआ अभी हम दोनों स्टैप को वापस से बिग्निंग से जॉइन करके देखा दें ठीके फाइट एट यह आपका फिनिश हुआ अभी दिखाओ लाफ वाट टूगेदर यह आपका फिनिश हुआ अभी दिखाओ last position अभी छोड़ दो hands ठीक है अभी इसके आगे क्या करना है आपको right leg बाहर निकालना है and shuffle करना है जैसे ही आपका ये right leg अंदर आया अपनी जगपे तो left बाहर जाएगा ठीक है try करते हैं slowly five six seven go out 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 so ये आपको shuffle करना है अपनी जगपे ही eight counts ठीक है and जो hands movement है वो पहले हम लोग ऐसे उपर से नीचे से cross करेंगे hands को ठीक है see cross ऐसे click करना है उसके बाद जब आपन करते हो तो hands ऐसे आएगा और यहाँ पर भी click होगा this ठीक है only hands one two three four five six seven eight yes with leg five six seven go one two three four five six seven after eight eight ठीक है जैसे ही आपका फिनिश हुआ left leg को right side kick करना है kick and open yes अभी यह आपका eight counts तक चलता रहेगा तो eight counts में आपको क्या करना है जब आप kick करने जाओगे तो जो right leg है वो पीछे आएगा means jump करना है और jump करने के बाद यहाँ पर किक करना है kick and back kick and back kick and back yes so यह आपका eight counts है और इसमें आप पोस्स दे सकते हो जैसे दिखाता हो में कैसे आप कर सकते हो इसको one two three one two three यह है तो आप इसमें join कर सकते हो अगर आप beginners है तो आप खड़े खड़े भी कर सकते हो इसको without hand yeah so एक बार हम लोग अभी four step beginning से करते हैं हम लोग च्वाइन करते जाएंगे ठीक है ना five six seven go one two three four five six seven drag one two three four five six seven and one two three four five six seven kick one and two three and four five six seven and stop यह आपका four step complete हुआ नाव लास्ट step अभी आपको क्या करना है आप आपका जो बॉड़ी पुश्चर है वो राइट साइड है हैंस यहां पर रखना है चेस्ट के पास अभी इसा इमेजिंग करो आपके साइड में दो लोग हैं वह आपको परिशान कर रहे हैं तो आपको ऐसा एल्बो से पंच करना है और उसके बाद आप कोई भी चीज अगर जीत जाते हो तो उसके बाद कैसे बोलते हो येस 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 ठीक है तो फाइट सेविन गो वान टू ट्री फोर फाइट सेविन एट या ना लैग मोमेंट क्या करना है अब जहां पर भी हो वहीं पर राइट लैग से स्टार्ट करेंगे तो फ्लोर पर टैप करना है लैप साइड टैप राइट लफ्ट ठीक है फॉर टैम आपको लैग फॉर टाइम यूस करना है वान टू ट्री-फोर फाइड शेक्स सेवन काट इट ट्राइड करते हैं विद लैग 5 6 7 गो वन टू ट्री-फोर अब भी आपके पूरे five steps complete हो गये हैं आप भी हम लोग इसको music पे भी करेंगे ठीक है so music पे ट्राइ करते हैं एक बार आपका सॉंग पे कंप्लीट हुआ ना यह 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 एट इट काउंट्स के five steps complete हुए अभी इसको फोर काउंट्स पे कैसे करना है फिर टू काउंट्स पे कैसे करना है और कोरिगाफिक कैसे रेडी होती है वह मैं अभी आगे आपको बताऊंगा धीरे धीरे आप मेरे साथ प्रैक्टिस करते रहेए so अभी हम लोग four counts पे ट्राइ करते हैं yes so यह आपका four counts पे complete हुआ now अभी जब आप one sequence से अगर आपकी कोई वीडियो देखते हो या डांस देखते हो आपका भी डांस करने का मन करता है सेम कि मैं ऐसे कैसे को रिगाफ करूँ so अभी आप यही स्टैप one two counts पे करोगे तो वह कैसा दिखता है see आप मेरे साथ practice करो and two counts पे practice करने की ट्राइ करो मेरे साथ okay so यह आपका five step complete हो गया अभी वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज आप लोग कमेंट में बताए आपको कहें पे भी कुछ भी doubt है आप contact भी कर सकते है आपने वीडियो भी सेंट कर सकते हैं आपने वीडियो भी सेंट कर सब्सक्राइब आप हमें हमारा फिट्बैक दीजिए हम वेट करेंगे and I hope आप सबने दांस किया होगा प्रक्टिस भी किया होगी और अप अभी घर पे सेफ होगी so time को utilize करिये dance सिखिये और हमें वीडियो भी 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 बेजिये and please comment करके बताएए आपको कैसा लगा और आपने किया है यानी so thank you so much y'all thank you be safe stay home yes thank you